और बालक की जो मेंटलिटी में जो चेंजेस आते हैं उस चीज़ को बोला जाता है developement. विकास एक सार्वभौमिक प्रक्रिया मानी जाती है जो जन्म से लेकर जीवन पर्यंत यानी अविराम गति से निरंतर चलती रहती है। जो बालक का developement होता है वो जीवन पर्यंत चलता है और एक प्रकार से अविराम यानी कि हमेशा बालक जिस एज में जाता रहता है, जैसे एक छोटा बालक है उसे किसी भी चीज़ के बारे में जो जानकारी प्राप्त होगी बहुत छोटे लेवल की होगी। उसके बाद जब बालक थोड़ा बड़ा हो जाएगा, जब उसकी बुद्धि का जितना विकास हो जाएगा, बालक उस हिसाब की चीज़ें गेन करने लग जाएगा। उसके बाद में बालक जब किशोरावस्था में पहुंचता है तो जितनी उसकी मैच्योरिटी बढ़ जाएगी वो उस हिसाब से सीखने लगेगा। तो एक तो ये अविराम गति से चलता है यानी कि ये रुकता नहीं है, कभी भी किसी भी उम्र में कोई भी चीज़ें बालक सीख सकता है। विकास केवल शारीरिक वृद्धि की ओर ही संकेत नहीं करता, बल्कि इसके अंतर्गत प्रत्येक शारीरिक, मानसिक और सामाजिक और संवेगात्मक बदलाव शामिल रहते हैं। यानी कि जो developement होता है इसका केवल शारीरिक यानी कि जो developement होता है वो केवल शारीरिक स्ट्रक्चर पर ही डिपेंड नहीं रहता है। बालक की मानसिक यानी बालक ने क्या चीज़ें सीखी हैं, किस चीज़ों की उसमें समझ पैदा हुई है, किन चीज़ों के बारे में वो चिंतन कर सकता है, तर्क कर सकता है बालक, ये सभी चीज़ें आएंगी उसके developement के तहत। बालक में संवेगात्मक विकास है, मानसिक विकास है, सामाजिक विकास है, ये सारे विकास किस में आएंगे? developement में, यानी ये चीज़ें विकास के तहत रखी जाएंगी। और बालक की जो शारीरिक बनावट में जितने भी बदलाव होते हैं जिन्हें हम देख सकते हैं वो चीज़ें आएंगी वृद्धि की तरह। एक प्रकार से बोला जा सकता है कि जो वृद्धि होती है वो शारीरिक रूप से होती है और जो विकास होता है वो मैच्योरिटी की ओर जाता है। संवेगात्मक बदलाव शामिल रहते हैं जो गर्भकाल से लेकर मृत्यु के पश्चात भी निरंतर मनुष्यों में प्रकट होते रहते हैं। यानी बालक गर्भावस्था से लेकर जब तक उसकी मृत्यु हो जाती है, यानी कि जब बालक पैदा होता है उस समय से लेकर जब तक उसकी मृत्यु हो जाती है, बालक निरंतर कुछ ना कुछ चीज़ें सीखता रहता है। तो इस चीज़ को बोला जाता है development. आसान शब्दों में हम याद कर सकते हैं, शारीरिक स्ट्रक्चर में होने वाले सारे बदलाव बालक की वृद्धि में आएंगे और बालक ने जितनी भी चीज़ें मैच्योरिटी के अपने दिमाग के हिसाब से जो भी चीज़ें सीखी हैं वो चीज़ें आएंगी development में। उसके बाद है अतः प्राणी के अंदर विभिन्न प्रकारों के शारीरिक एवं मानसिक क्रमिक बदलाव की उत्पत्ति ही विकास कहलाती है। यानी बालक के अंदर जो शारीरिक और मानसिक जो चेंजेस आते हैं उन सभी चीज़ों को ही विकास कहा जाता है।